नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे channel target for IAS and mppsc with kk. आज है 30 जुलाई 2021 और आज हम लोग डिस्कस करेंगे मध्य प्रदेश का करंट अफेयर। काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट यह करंट अफेयर होने वाला है, जिसमें हम देखेंगे लाल विवेक सागर किस खेल के खिलाड़ी हैं। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे एक दुखद घटना भी है। मध्य प्रदेश के एक होनहार खिलाड़ी, राष्ट्रीय स्तर के खिलाड़ी थे, जिनका अकस्मात निधन हो गया है एक्सीडेंट के कारण, तो उनके बारे में भी कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी आपको दूंगा। और भी अन्य इंपॉर्टेंट करंट अफेयर हम यहाँ पर देखेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं यह खिलाड़ी हैं लाल विवेक सिंह और इनसे संबंधित ओलंपिक जो टोक्यो में हो रहा है उससे संबंधित काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट फैक्ट निकल कर आ रहा है और यह मध्य प्रदेश से संबंधित है। मध्य प्रदेश के एक शहर की खेल अकेडमी में इन्होंने ट्रेनिंग ली है, तो उसको हम यहाँ पर देखेंगे मध्य प्रदेश के किस खेल से संबंधित है और किस क्षेत्र से यह संबंधित है दोस्तों। और अगर आप पहली बार इस चैनल को विजिट कर रहे हैं तो please subscribe my channel, hit bell icon, never miss out new update. If you want to join my Telegram channel, link below description, you can go join my Telegram channel, there I will provide you PDF which is free of cost. चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का करंट अफेयर बिना समय गवाए हुए। हमारा पहला क्वेश्चन है दोस्तों, मुख्यमंत्री श्री चौहान ने श्री नमन पालीवाल की मृत्यु पर शोक व्यक्त किया, यह कौन थे? तो मैंने शुरुआत में आपको बताया था यह एक दुखद निधन है मध्य प्रदेश के लिए और काफ़ी बड़ी क्षति है मध्य प्रदेश के खेल जगत के लिए। तो देखते हैं आपका ऑप्शन नंबर एक है नेशनल शूटर थे, ऑप्शन नंबर दो पत्रकार थे, अभिनेता थे या फिर क्रिकेटर थे। तो इसका राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर एक दोस्तों, यह जो श्री नमन पालीवाल जी थे, यह कौन थे? यह युवा नेशनल शूटर थे, अर्थात राष्ट्रीय स्तर के यह शूटर थे और यह काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट है और काफ़ी बड़ी क्षति है मध्य प्रदेश के लिए, तो यह भी काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है दोस्तों। मध्य प्रदेश खेल एवं युवा कल्याण विभाग की स्थापना कब हुई थी दोस्तों? एक अक्टूबर को हुई थी दोस्तों। कब हुई थी? 1975 को इसकी स्थापना हुई थी, याद रखना है आपको, काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट है। और नेशनल शूटिंग अकेडमी कहाँ पर है दोस्तों? भोपाल में है। काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट फैक्ट यहाँ पर बता रहा हूँ, इसको नोट करते जाइए। 2007 में यहाँ पर इसलिए लिख रहा हूँ क्योंकि अब मैं जितनी भी अकेडमी आपको यहाँ पर बताऊंगा यह सभी की सभी भोपाल में है और सभी की सभी कब स्थापित हो गई थी? सभी की सभी स्थापित हुई थी 2007 में, जैसे कि national shooting academy, judo karate academy, इसके बाद आप देखेंगे घुड़दौड़ अकेडमी, तो यही सब कहाँ पर है? नेशनल वाटर स्पोर्ट अकेडमी, तो यह सभी की सभी कहाँ पर है? यहीं पर है। और यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको याद रखना है कि जो स्विमिंग अकेडमी है वह कहाँ पर है? वह है आपकी होशंगाबाद में। और जो वाटर स्पोर्ट है वह कहाँ पर है दोस्तों? सेलिंग एकेडमी कहाँ पर है? भोपाल में है। और वाटर स्पोर्ट एकेडमी कहाँ पर है? भोपाल में है। शूटिंग एकेडमी कहाँ पर है? भोपाल में। और यह सभी की सभी 2007 में इन्हें बनाया गया था, तो यह आपको याद रखना है। मध्य प्रदेश क्रिकेट एसोसिएशन का जो मुख्यालय है वह कहाँ पर है दोस्तों? वह इंदौर में है। यह भी आपको याद रखना है, काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और यहाँ पर यह भी बता दें दोस्तों, मध्य प्रदेश शूटिंग एकेडमी काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट है। यह कहाँ पर है दोस्तों? यह है आपके जबलपुर में। कब स्थापित हुई थी दोस्तों? यह हुई थी 2013 में। तो मध्य प्रदेश जो नेशनल शूटिंग अकादमी है यह जबलपुर में है और इसकी स्थापना हुई थी 2013 में, तो इसको भी आपको याद रखना है। देखते हैं next question, national shooter Shri Naman Paliwal Madhya Pradesh के किस शहर से संबंधित थे? आपका ऑप्शन नंबर एक है इंदौर से, जबलपुर से, भोपाल से या फिर ग्वालियर से। तो अभी हमने देखा इनका दुखद निधन हुआ है और यह मध्य प्रदेश के किस शहर से संबंध रखते थे दोस्तों? खेल तो हमने देख ही लिया है और इनका शहर था इंदौर। नेशनल शूटर नमन पालीवाल मध्य प्रदेश के शहर इंदौर से संबंध रखते थे। और अभी मैंने आप लोगों को बताया था शूटिंग एकेडमी कहाँ पर है, जबलपुर में है। 2013 में यहाँ पर बनाया गया था। Sailing academy, national sailing academy और इसके साथ साथ और भी जो अन्य अकेडमीज हैं वह कहाँ पर है दोस्तों? अधिकतम 2007 भोपाल में ही इन्हें स्थापित किया गया था। और अभी हाल ही में आपको याद रखना है दोस्तों बैडमिंटन एकेडमी, कौन सी एकेडमी दोस्तों? बैडमिंटन एकेडमी दोस्तों 2010 में कहाँ पर स्थापित की गई है? ग्वालियर में स्थापित की गई है, यह भी याद रखना है। और महिला हॉकी एकेडमी, शब्द को याद रखना दोस्तों, महिला हॉकी एकेडमी 2006 में कहाँ पर स्थापित की गई थी? ग्वालियर में स्थापित की गई थी, तो यह भी आपको याद रखना है। देखते हैं, मुख्यमंत्री श्री चौहान ने नेशनल शूटर श्री नमन पालीवाल की मृत्यु पर शोक व्यक्त किया। मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान ने इंदौर के नेशनल शूटर श्री नमन पालीवाल की सड़क दुर्घटना में मृत्यु पर गहरा शोक व्यक्त करते हुए उन्होंने श्रद्धांजलि दी। श्री चौहान ने अपने शोक संदेश में कहा कि स्वर्गीय श्री नमन पालीवाल अत्यंत प्रतिभाशाली एवं योग्य खिलाड़ी थे। ईश्वर दिवंगत आत्मा को अपने श्री चरणों में स्थान दे तथा उनके परिवार को इस वज्रपात को सहने की शक्ति दे। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, मैफकाट एवं आरजी पीबी के बीच जैव विविधता में सहयोग के लिए एमओयू पर दस्तखत किए गए हैं दोस्तों। यह जो मैफकाट है, मैपकास्ट है, इसका फुल फॉर्म क्या है? क्योंकि काफ़ी बार यह चर्चा में आता है, तो आज इसका फुल फॉर्म हम देखते हैं, क्योंकि इसी तरीके के डाइवर्सिफाई क्वेश्चन बने बनाए जा रहे हैं अब आज के समय में, तो हमें उसी को देखकर ही चलना होगा। तो देखते हैं आपका ऑप्शन नंबर एक है मध्य प्रदेश विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी परिषद, मध्य प्रदेश प्रौद्योगिकी परिषद, मध्य प्रदेश औद्योगिक प्रौद्योगिकी परिषद या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है केवल ऑप्शन नंबर एक, मध्य प्रदेश विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी परिषद, जिसे हम शॉर्ट में बोलते हैं मैफ कार्ट। तो याद रखना है दोस्तों, काफी अधिक इंपॉर्टेंट है। देखते हैं पूरी न्यूज को। मैफ कार्ट एवं आरजी पीवी के बीच जैव प्रौद्योगिकी के सहयोग के लिए एमओयू। मध्य प्रदेश विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी परिषद मैपकास्ट और राजीव गांधी प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय भोपाल के बीच जैव प्रौद्योगिकी उन्नत क्षेत्रों में अकादमिक तथा वैज्ञानिक क्षेत्र में परस्पर सहयोग और तकनीकी के आदान प्रदान के लिए सोमवार को सहमति पत्र पर हस्ताक्षर किए गए, जो कि काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, लाल विवेक सागर किस खेल के खिलाड़ी हैं? काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट यह क्वेश्चन है दोस्तों, जिनका नाम है लाल विवेक सागर और यह मध्य प्रदेश के किस खेल से संबंधित हैं? तो आपका ऑप्शन नंबर एक है हॉकी से, क्रिकेट से, फुटबॉल से या फिर निशानेबाजी से? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, यह हॉकी से संबंधित है। इनका नाम है लाल विवेक सागर। इनका नाम अभी चर्चा में क्यों है? क्योंकि अभी अर्जेंटीना के खिलाफ भारत हमारा हॉकी में जीता है मैच, टोक्यो ओलंपिक जो चल रहे हैं जापान में, और उसी उसी के अंदर इनके गोल की बदौलत ही वह जीता है और यह हॉकी के खिलाड़ी हैं, तो यह काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट है। और महिला हॉकी अकेडमी अभी मैंने आप लोगों को बताया था कहाँ पर है दोस्तों, यह है आपके जबलपुर में, याद रखना है। और आपके हॉकी के सबसे फेमस खिलाड़ी कौन थे? ध्यान चंद्र जी थे, मध्य प्रदेश के, याद रखना है, काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट है। और इनके नाम पर स्टेडियम कहाँ पर है? भोपाल में है, याद रखिए। और एक और स्टेडियम काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट है, रूप सिंह स्टेडियम। दोस्तों यह खिलाड़ी तो थे हॉकी के, परंतु इनके नाम पर जो स्टेडियम है ग्वालियर में वह किसका है? क्रिकेट का है, याद रखिए। इसी तरीके से कंफ्यूजन करके क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, तो यह आपको याद रखना है। और निशानी जी मैंने आपको बताया था जबलपुर में है, 2013 में से इस्टेब्लिश किया गया था जबलपुर में ही। तो चलिए देखते हैं लाल विवेक सागर मध्य प्रदेश के किस खेल, किस शहर से संबंधित है। तो अभी हमने देखा यह हॉकी से संबंधित है और जो अभी ओलंपिक चल रहे हैं टोक्यो जापान में, वहां पर इनके गोल की बदौलत भारत को एक शानदार जीत मिली है हॉकी में। तो यह मध्य प्रदेश के किस शहर से संबंधित है, काफ़ी अधिक गौरव की बात है। और मध्य प्रदेश के इस लाल ने कमाल किया है और इसकी चर्चा माननीय मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जी ने ट्विटर के माध्यम से की है। तो देखते हैं यह मध्य प्रदेश के किस शहर से संबंधित है। आपका ऑप्शन नंबर एक होशंगाबाद, सीहोर, भोपाल या फिर इंदौर। इसका राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर एक होशंगाबाद से संबंधित है लाल विवेक सागर। मध्य प्रदेश के किस शहर से संबंधित है दोस्तों? होशंगाबाद से संबंधित है। दोस्तों होशंगाबाद की स्थापना 1401 में किसके द्वारा की गई थी? काफी अधिक इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना है दोस्तों। होशंग शाह द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। और होशंग शाह के जो वंशज थे यह कौन थे? यह तुर्क थे, याद रखना है। यह कौन थे? यह सभी तुर्क थे, तो यह आपको याद रखना है। सीहोर दोस्तों, सीहोर की तहसील था भोपाल और इसे सीहोर की तहसील से अलग करके इसे जिला बनाया गया था और बाद में इसे मध्य प्रदेश की और राजधानी भी बनाया गया था, आपको याद रखना। और इंदौर मध्य प्रदेश की इकोनॉमिक कैपिटल है ही। देखते हैं क्या है पूरी न्यूज। होशंगाबाद के लाल विवेक सागर ने ओलंपिक में अर्जेंटीना के खिलाफ दागा शानदार गोल, जीत में निभाई महत्वपूर्ण भूमिका। मध्य प्रदेश राज्य पुलिस हॉकी अकेडमी एवं होशंगाबाद के लाल और भारतीय हॉकी टीम के युवा मिडफील्ड विवेक सागर ने टोक्यो ओलंपिक 2020 में अर्जेंटीना के खिलाफ हॉकी मैच में शानदार गोल दागा, भारत की जीत में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। विवेक की इस उपलब्धि से पूरा प्रदेश गौरवान्वित हो चुका है। मुख्यमंत्री श्री चौहान ने विवेक को हार्दिक बधाई दी और शुभकामनाएं दी। इसके बाद देखते हैं दोस्तों इनसे संबंधित क्या क्या इंपॉर्टेंट <coughs> सॉरी इससे इंपॉर्टेंट क्या क्या फैक्ट बन सकते हैं, इनकी जो जो उपलब्धियां रही हैं उन सबको यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि दोस्तों अब जो नया पैटर्न है स्पेशली mppsc का, वो लोग क्या करते हैं, क्वेश्चन घुमा के पूछते हैं, डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोगों से नहीं पूछे जाते हैं। तो देखते हैं विवेक सागर की उपलब्धियां क्या कौन कौन सी थी। होशंगाबाद जिले के दोस्तों यह इटारसी तहसील के शिवनगर चौदौन में मध्य मध्यम वर्गीय परिवार के जन्मे शिक्षक श्री रोहित प्रसाद के बेटे हैं। विवेक सागर ने वर्ष 2018 में for national tournament, Commonwealth Games, Champion Trophy, Youth Olympic, New Zealand Test Series, Asian Games वर्ष 2019 में Azlan Shah hockey tournament, Australia Test Series में फाइनल सीरीज, भुवनेश्वर जैसे अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिता में भारतीय टीम का प्रतिनिधित्व किया है। विवेक सागर को यूथ ओलंपिक में बेस्ट स्कोरर और फाइनल सीरीज भुवनेश्वर में बेस्ट जूनियर प्लेयर अवार्ड से भी नवाजा गया है। और एशियाड 2018 में भारत को कांस्य पदक दिलाने वाले भारतीय टीम में शामिल मिडफील्डर हॉकी खिलाड़ी विवेक बासठ अंतर्राष्ट्रीय मैच खेल चुके हैं। उन्होंने वर्ष 2018 में मध्य प्रदेश शासन का एकलव्य अवार्ड भी इन्हें मिल चुका है। और यह एकलव्य अवार्ड दोस्तों कब स्टेब्लिश किया गया था? यह किया गया था आपके 1994 में। और इसी समय कौन सा स्टेब्लिश किया गया था दोस्तों? इसी समय किया गया था विश्वामित्र अवार्ड। और एक और इंपॉर्टेंट अवार्ड है जिसे हम विक्रम अवार्ड के नाम से जानते हैं, इसे कब बनाया गया था दोस्तों? मध्य प्रदेश में 1990 में इसे मध्य प्रदेश में स्टेब्लिश किया गया था। काफी अधिक इंपॉर्टेंट है, इनको याद रखना ही है आपको। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, हिंदी विश्वविद्यालय भोपाल के नए कुलपति किसे नियुक्त किया गया है? आपको इसका जवाब देना है। और आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, Earth NatWest Group Earth Heroes पुरस्कार किस टाइगर रिजर्व को दिया गया दोस्तों? इसका भी आंसर आप ही लोगों को देना है। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो शेयर जरूर करिए, चैनल को लाइक करिए दोस्तों। और इस लेक्चर की जो पीडीएफ है उसको लेना बिल्कुल भी मत भूलिए, उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में, you can go join my Telegram channel, there I will provide you PDF. और यह जो पीडीएफ है आपको इवनिंग में मिलेगी। धन्यवाद।